डियर स्टूडेंट्स, कॉलेज शिक्षा आयुक्तालय द्वारा निर्देशित ज्ञानदूत 2.0 में आपका स्वागत है। बच्चों, आज के सेशन में हम हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स, जो कि B.Sc Part III organic chemistry का पार्ट है, उनकी रिएक्शंस के बारे में हम अध्ययन करेंगे। मैंने इससे पिछले पार्ट में, part this is the twenty three, twenty second के अंदर मैंने आइसोक्यूनोलिन बनाने के मेथड्स के बारे में हमने अध्ययन किया था। बच्चों, इस पार्ट में हम देखते हैं कि आइसोक्यूनोलिन एक क्रिस्टलाइन सॉलिड है जिसका मेल्टिंग पॉइंट है 26 डिग्री सेंटीग्रेड। रिएक्शंस आइसोक्यूनोलिन की लगभग पिरिडीन और क्यूनोलिन के समान हैं, क्योंकि देखिए क्यूनोलिन का फॉर्मूला इस तरह से मैंने बताया था, this is the formula, ये क्यूनोलिन का फॉर्मूला था और बच्चों ये फॉर्मूला था पिरिडीन का, और मैंने आपको बताया था कि किस तरह से ये कंडेंस्ड हेट्रोसाइक्लिक रिंग सिस्टम जिसके अंदर दो वलय आपस में संघनित होती हैं, और हमने इसको कहा था टू थ्री बेंजोपिरिडीन। और बच्चों इसको हम बोलेंगे this is this is you know one two three four, C one two three four, this is three four benzopyridine. तो रिएक्शंस आइसोक्यूनोलिन की जिस प्रकार से रिएक्शंस पिरिडीन क्यूनोलिन की होती हैं, उसी प्रकार की रिएक्शंस यहां पर आइसोक्यूनोलिन की भी होती हैं। सो we start now. हमारा फर्स्ट हम इसकी केमिकल रिएक्शंस में हम अध्ययन करते हैं रासायनिक अभिक्रियाओं में बेसिक नेचर। बच्चों यहां पर बेसिक नेचर देखिए, मैंने आपको this is the pyridine, और जब पिरिडीन की रिएक्शन हम इस तरह से कराते हैं, इस तरह से रिएक्शन हम कराते हैं पिरिडीन की, then formation of इस तरह से This is the formation of pyridinium iodide. और बच्चों उसी तरह से मैंने आपको क्यूनोलिन में भी बताया था, quinolinium iodide, this is the N methyl, है ना, यहां पर एन मिथाइल पिरिडीनियम आयोडाइड का फॉर्मेशन होता है, राइट। देखिए यहां पर क्या हो रहा है, एसिड्स के साथ सॉल्ट बनाती है। हम अगर इसकी रिएक्शन मान लो HCl के साथ करते हैं तो यहां क्या फॉर्मेशन होगा, like this, this is pyridinium chloride and this is the formation of salt. Same reaction quinoline के साथ होती है और यहां पर इसी तरह से रिएक्शन बच्चों आइसोक्यूनोलिन के साथ भी रिएक्शन होती है। तो यहां पर आइसोक्यूनोलिन एसिड्स के साथ सॉल्ट बनाती है और एल्किल आयोडाइड के साथ quaternary ammonium, this is you know this is the quaternary ammonium, this is ammonium. बच्चों फॉर्मेशन ऑफ this हम पढ़ते क्या है, NH3 और इससे NH4 plus plus H plus, then formation of ammonium, and the same way this is isoquinolinium iodide N methyl. ये आपको ध्यान रखना है नाइट्रोजन के ऊपर सब्स्टिट्यूएंट कौन सा है, and the formation of N methyl isoquinolinium iodide का फॉर्मेशन होता है। <clears throat> बच्चों सेकंड रिएक्शन हम देखते हैं यहां पर, this is the reduction, right. देखिए आइसोक्यूनोलिन, इसका हम डिफरेंट कंडीशंस में रिडक्शन कराते हैं, अपचयन कराते हैं। तो हम देखते हैं, देखिए when we use tin and HCl, बच्चों this is the formation of 1 2 3 4। मैंने यहां नंबरिंग की हुई है 1 2 3 4 5 6 7 8, और ये जो अंदर नंबरिंग की हुई है ये नंबरिंग इस बात को समझाने के लिए की है कि किस तरह से पिरिडीन में जब this is the pyridine, इसके साथ जब बेंजीन रिंग एसोसिएट होती है और हम इसका नाम क्या देते हैं, 3 4 बेंजोपिरिडीन, राइट। एनीवे हम देखते क्या है यहां पर, आइसोक्यूनोलिन का रिडक्शन जब टिन और HCl के साथ कराते हैं, then the formation of 1 2 3 4 tetrahydro isoquinoline का फॉर्मेशन होता है। सोडियम और अमोनिया के साथ जब आइसोक्यूनोलिन का रिडक्शन होता है देन सेम वे जिस तरह से, जिस तरह से यहां पर होता है, then the formation of this is, this is the formation of 1 2 dihydro isoquinoline. हम इसको कह सकते हैं sodium and ammonia mild reducing agent, कम तीव्रता वाला अपचायक होता है, अधिक तीव्रता वाला होता है और सबसे अधिक तीव्रता वाला। इस तरह से हम इसको बता सकते हैं कि आइसोक्यूनोलिन अलग-अलग परिस्थितियों में अलग-अलग रसायनों के साथ अपचयन कराने पर भिन्न प्रकार से इसका अपचयन होता है। तो बच्चों यहां पर फॉर्मेशन होता है, this is, this is 1 2 3 4 5 6 7 8 octahydro isoquinoline का फॉर्मेशन होता है जब आइसोक्यूनोलिन का रिडक्शन पैलेडियम एंड हाइड्रोजन के साथ कराते हैं। बच्चों दिस रिएक्शन इज इंपॉर्टेंट क्योंकि ये तो रिएक्शन हमने इसी तरह से, अ, पिरिडीन में भी पढ़ी है और अ, क्यूनोलिन के अंदर भी पढ़ी है, and the same reaction isoquinoline के अंदर भी सेम, सेम रिएक्शन होती है। यहां पर हमने देखा कि विभिन्न परिस्थितियों में अपचयन कराने पर विभिन्न प्रकार के, विभिन्न प्रकार से, अ, अपचयन होता है। बच्चों next reaction, this is the oxidation, isoquinoline का ऑक्सीडेशन। यहां पर हमने यूज किया है पर बेंजोइक एसिड। देखिए बच्चों ये होता है C six H five C O O H, तो this is the benzoic acid and we use this perbenzoic acid, right. तो यहां पर फॉर्मेशन होता है quinoline, it's not quinoline, it is isoquinoline N oxide, और सेम रिएक्शन होती है जैसी रिएक्शन आइसोक्यूनोलिन की होती है। हम, अ, आगे देखते हैं कि आइसोक्यूनोलिन का रिडक्शन, आइसोक्यूनोलिन का reduction, it's not reduction, it is oxidation, because हमने ऑक्सीडेशन रिएक्शन स्टार्ट की हुई है और हमने देखा कि किस तरह से आइसोक्यूनोलिन का ऑक्सीकरण पर बेंजोइक एसिड के साथ कराने पर आइसोक्विनोलिन एन ऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है। बच्चों we use when alkali KMnO4, right. जब हम क्षारीय KMnO4 प्रयोग करते हैं तो बच्चों यहां पर क्या होता है, ये रिंग टूट जाती है इस तरह से। ये मैंने इसमें डॉटेड करके निशान लगाया हुआ है, ये वलय यहां पर टूट जाती है और यहां दो तरह के प्रोडक्ट का बच्चों यहां फॉर्मेशन होता है। One is the phthalic acid, this is the formation of phthalic acid, right, and this is the, ये जो यहां पर फॉर्मेशन होता है, ये this is the pyridine ring, और पिरिडीन रिंग से बनता है this is, this is cinchoninic acid, this is cinchoninic acid and phthalic acid का यहां पर फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट यहां पर हम देखते हैं इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो देखिए हमने देखा कि किस तरह से इंडोल, क्यूनोलिन एंड आइसोक्यूनोलिन ये क्या है, एरोमेटिक कंपाउंड है, और इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रिया एरोमेटिक कंडीशन का एक महत्वपूर्ण भाग है। तो हम देखते हैं यहां पर कि किस प्रकार से आइसोक्यूनोलिन के अंदर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस होती हैं। मैं यहां पर एक बात आपको बता दूं कि मैंने ये बताया था पिछले लेक्चर्स के अंदर कि ये जो फॉर्मेशन होता है, this is the quinoline, right, और क्यूनोलिन के अंदर जब इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस होती हैं, देखिए बच्चों यहां पर मैंने आपको बताया था कि किस तरह से यहां पर पार्ट यहां इस पोजीशन पर रिएक्शंस होती हैं, क्योंकि यहां पर ये जो पिरिडीन रिंग होती है, इस पिरिडीन रिंग में प्रेजेंस ऑफ नाइट्रोजन एटम जो कि इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट होता है, इलेक्ट्रॉन आकर्षी होता है, इसके कारण से ये इलेक्ट्रोफाइल के साथ यहां पर रिएक्शंस मुश्किल से होती हैं। तो हम आगे देखते हैं कि किस तरह से, मैं आपको बता दूं कि पिरिडीन के अंदर भी इलेक्ट्रोफिलिक रिएक्शंस मुश्किल से होती हैं, जबकि न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शंस आसानी से होती हैं। और उसका रीजन होता है पिरिडीन, ये this is the pyridine ring, <clears throat> इसका रीजन होता है कि पिरिडीन वलय के अंदर उपस्थित विद्युत ऋणी नाइट्रोजन एटम जो कि इस रिंग को इलेक्ट्रॉन न्यून कर देता है। हम देखते हैं कि आइसोक्विनोलिन में नाइट्रोजन एटम की माइनस आई प्रभाव, बच्चों this is the प्रेरण प्रभाव, इलेक्ट्रॉन आकर्षी प्रेरण प्र-, प्रेरण प्रभाव, inductive effect. Pyridine ring electron न्यून हो जाती है, दिस रिंग यू नो, ये वाली वाले इलेक्ट्रॉन न्यून हो जाती है। आते हैं इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस कहां पर होती हैं? इस रिंग पर। आइसोक्यूनोलिन में electrophilic substitution reactions benzene ring पर होती हैं और बेंजीन रिंग में 5 एंड 8 पोजीशंस पर, बच्चों this is the you know, ये पोजीशन और इस पोजीशन पर रिएक्शंस होती हैं। मैंने इसको बहुत अच्छी तरह से डिटेल में, अ, क्यूनोलिन के अंदर एक्सप्लेन किया हुआ है, वहां पर इसको आप देख लें, क्योंकि क्यूनोलिन और आइसोक्यूनोलिन जो मैकेनिज्म पार्ट है वो लगभग सेम है। एक और इंपॉर्टेंट चीज यहां लिखिए, देखिए इसे स्टार बना देते हैं इसको यहां पर, कि ब्रोमिनेशन एंड मर्क्यूरेशन ये होती है 4 पोजीशन पर, और बाकी इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस होती हैं 5 एंड 8 पोजीशन पर। तो हम देखते हैं कि किस तरह से आइसोक्यूनोलिन का नाइट्रेशन करने पर, नाइट्रेशन के लिए हम यूज क्या करते हैं, we use concentrate nitric acid and concentrate sulphuric acid, and what it produce, this is produce, this is NO2 plus nitronium ion यहां पर प्रोड्यूस होता है। तो बच्चों देखिए यहां पर जैसा मैंने आपसे कहा 5 एंड 8 पोजीशंस पर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस होती हैं। तो यहां पर हम देखते हैं 5 पोजीशन पर, this is 5 nitro isoquinoline and this is 8 nitro, 1 2 3 4 5 6 7 8, and this is the formation of 8 nitro isoquinoline का यहां फॉर्मेशन होता है। Next reaction sulphonation, right. Sulphonation का मतलब हुआ इस टाइप, इस तरह का ग्रुप। कौन सा इलेक्ट्रोफाइल होगा? SO2OH। इस इलेक्ट्रोफाइल का समावेश आइसोक्यूनोलिन रिंग में हम यूज करते हैं कंसंट्रेट सल्फ्यूरिक एसिड और fuming sulphuric acid H2S2O7, that is oleum. हम इसको, अ, ट्वेल्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं कि नाइट्रेशन के लिए we use concentrate nitric acid and sulphuric acid, and for the sulphonation we use concentrate sulphuric acid और फ्यूमिंग सल्फ्यूरिक एसिड।
तो बच्चों same reaction five, this is five sulphonic acid, isoquinoline five sulphonic acid का फॉर्मेशन होता है one two three four five. And the same way this is the one two three four five six seven eight, eight sulphonic acid. मैं एक बार क्लियर कर दूं, कई बार बच्चे इसको नंबरिंग यहां से करते हैं, मैंने यहां पर इसीलिए कई बार इसको बताया है कि हमें आइसोक्यूनोलिन रिंग में नंबरिंग यहां से स्टार्ट करनी है और pyridine, sorry sorry this is isoquinoline में नंबरिंग यहां से स्टार्ट करनी है and this is the quinoline. बच्चों इसमें नंबरिंग यहां से स्टार्ट करनी है one two three four five six seven eight, right. तो यहां पर हम हमने देखा कि किस तरह से सल्फोनीकरण का प्रोसेस होता है। बच्चों next reaction is the bromination. तो जैसा मैंने आपको बताया स्टार लगा के ब्रोमिनेशन होता है एट फोर पोजीशन। यहां पर न्यूक्लियोफाइल कौन सा बनता है, दिस टाइप ऑफ, इस तरह से, दिस इज ब्रोमोनियम। और बच्चों इस तरह से यहां फॉर्मेशन होता है फोर ब्रोमो आइसोक्विनोलिन का formation, this is four bromo isoquinoline, right. Next reaction बच्चों हम देखते हैं यहां पर, this is mercuration. So what we use here, mercuric acetate, like this, इसका हम यूज करते हैं, वी यूज मर्क्यूरिक एसीटेट। तो बच्चों यहां जब आइसोक्विनोलिन का मर्क्यूरेशन कराते हैं तो एट फोर पोजीशन पर, right, this is isoquinoline four mercury, one two three four, four mercury acetate का फॉर्मेशन होता है। तो हमने देखा किस तरह से आइसोक्विनोलिन की रिएक्शंस को हमने देखा कि किस तरह से आइसोक्विनोलिन की विभिन्न प्रकार की अभिक्रियाएं होती हैं। <clears throat> इसके नेक्स्ट पार्ट में हम इसकी कुछ नेम रिएक्शंस और न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस के बारे में अध्ययन करेंगे। So that's all in this session, thank you.